नमस्कार, दोस्तों, चैनल पर एक बार फिर से आप सवी लोगों का स्वागत है दोस्तों, डीरिफ इविडिस के दरसकों के लिए सभसे बड़ी खुसी की बात यही है कि डीरिफ इविडिस पर Eोकशन होने जा रहा है एक नहीं बलकि दो दो इयोक्षन होने जा रहे हैं 73 और 74 इयोक्षन 26 अक्टूबर के दिन किया जाएगा प्रसार भारती के द्वारा और दोस्तों इसी वैसे डीडी फिडिस के दर्सक काफी कुछ हैं कि उनको 26 अक्टूबर के दिन दो नए चैनल पार्ट्सपेट करते हुए दोस्तों 73 इयोक्षन में जो की MPG 2 वोक्ष के लिए होने जा रहा है वो कौन से चैनल है जो पार्ट्सपेट करते हैं कौन से चैनल ऐसे हैं जिनकी संभावना ज्यादा है जो स्लॉट जीज सकते हैं और एक नॉमबर को डीडी फिडिस पर लॉंच हो सकते हैं दोस्तों क्या ऐसे चैनल भी पार्ट्सपेट कर सकते हैं क्या ऐसे चैनल भी लॉंच हो सकते हैं दोस्तों डीडी फिडिस के दर्सकों के सभी सवालों का जवाब इस वीडियो में बताने वाले हैं अगर आप लोग इस वीडियो को पुरा देख लेते हैं तो आपके सभी सवालों का जवाब मिल जाएगा साती साथ डीडिफ लिस्के 73 एक्सर में कौन-कौन से चैनल पाट पेट कर सकते हैं वो भी आपको मिल जाएगा तो दोस्तो वीडियो को पुड़ा देखिएगा वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटा पट लाइक करके अपने दोस्तों में सेयर कर दोस्तों इयोक्षन ही एक ऐसा माध्यम है जिसके द्वारा डीडिफिडिस के दर्सकों को नए चैनल देखने को मिलते हैं जब प्रसार भारती के तरफ से इयोक्षन का एनाउस्मेंट नहीं किया गया था तो दर्सकों का लगातार कमेंट आ रहा था दर्सक ये जानना चा रहते हैं कि आकि प्रसार भारती इयोक्षन का एनाउस्मेंट क्यों नहीं कर रहा है इयोक्षन होने में इतनी देरी क्यों हो रही है दोस्तों जैसा कि मैंने आप से लोगों को अपडेट भी दिया था कि प्रसार भारती ने चैनल लाउंच होने के लिए जो रिजर उप्रा गया है वो 11 करोण ही रखा गया है जबकि इसके पहले प्रसार भार्ती लगब अठारा करोण और 20 करोण से अधिक की राशी रखता था जो भी जनरल एंटेटेन्मेंट के चैनल है अगर वो पार्टवेट करते हैं बोली लगाते हैं तो उनको 18 करोण या 20 करोण से अधिक की ब प्रसार भार्ती में जो रिजर्व प्राइज है उसको कम किया है अब यहां पे चैनलों के पास अच्छा खासा मौका है क्योंकि जो रिजर्व प्राइज है वो कम है और इसकी वैसे संभावना ये जताया जा रहा है कि यहां पे डेड़े फिड़े की दर्सकों को अच्छे चैनल भी देखने को मिल सकते हैं दोस्तों अभी तक इयॉक्षन में जो पिछला कई इयॉक्षन हुआ है उसमें भारत एक्सप्रेस जो की एक न्यूज का चैनल है और लगातार वो पार्ट्सपेट कर रहा है लेकिन बोली अधिक नहीं लगा पाता है जिसकी वैसे वो स्लोट नहीं जित पाया है लेकिन यहाँ पे उस चैनल के लिए अच्छा खासा मौका है अगर जो बढ़िया चैनल है जो जन्रल एंटर्टेन्मेंट के चैनल है इस्टार उस्टो सोनी पर जी अन्मोल करन इस्टे इस्टार भारत या इस्टार स्पोर्स पर यह सब चैनल अगर पार्ट पेट नहीं करते हैं तो भारत एक्सप्रेस के पास एक बढ़िया मौका बन जाएगा और दोस्तों न्यूज क्या चैनल है डेड़े फेडिस के दर्सक नहीं चाहेंगे कि भारत एक्सप्रेस चैनल स्लॉट जीते और एड़ हो लेकिन दोस्तों अगर जनरल एड़ेटेन्मेंट के बढ़िया चैनल पार्ट पेट नहीं करेंगे तो भारत एक्सप्रेस के पास एक बढ़िया मौका रहेगा स्लॉट जीतने की क्योंकि इस बार का जो रिजर प्राइज रखा गया है बह कौन से चैनल पार्ट पेट कर रहे हैं और उसके बाद ही कुछ कह पाना सही होगा कि कौन से चैनल इसमें से स्लॉट जी सकते हैं बाकि दोस्तों तब तक की लिए इंतजार करना पड़ेगा और दोस्तों आज भी लोगों को यहीं उम्मीद करना चाहिए कि डीडी फिडिस क के दर्सक अभी वर्ल्ड कप भी चला हुआ है अगर मालिजे जो जन्रल एंट्रेइन्मेंट के चैनल है वो नहीं आ सकते हैं तो कोई बात नहीं अगर इस्टार स्पोर्ट चैनल भी आ जाएगा तो डीडी फिडिस के दर्सकों को वर्ल्ड कप बिल्कुल फ्री में ही डीड आतार बने रहिए 73 यॉक्षन और 74 यॉक्षन को लेकर जैसे ही कोई अपडेट मिलेगा आपको हमारे चैनल पर सबसे पहले देखने को मिल जाएगा तो दोस्तों जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरू करिएगा मिलते हैं